नमस्कार, आप देख रहे हैं N B C twenty four, मैं हूं आपके साथ मानसी। R R B N T P C परीक्षा का बहुत बड़ा घपला हुआ है। ऐसे में स्टूडेंट्स अभ्यर्थी स्टेशनों पे आके सारी पटरियों को उखाड़ रहे हैं और वहां पे आंदोलन कर रहे हैं। ऐसे में स्टूडेंट्स ने अट्ठाईस जनवरी को भारत बंद का ऐलान भी कर दिया है। आइए चलते हैं यहाँ हम और कुछ लोगों से जानेंगे कि आखिर ये पूरा मुद्दा है क्या और ऐसा क्यों हो रहा है और सरकार को इस पे क्या करना चाहिए। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
Thank you.
आप हमें ये बताइए, जो अभी R R B N T P C जो परीक्षा था, अभ्यर्थी स्टेशनों पे आ रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं, इस पे क्या कुछ कहना है आपका?
देखिए, पहले R R B का हम लोग एक्सपेंशन समझ लें। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड है ये। इन्होंने वैकेंसी निकाली थी दो हज़ार उन्नीस में और दो हज़ार बाईस हो गया है और अब तक मात्र एक लेवल का, जिसको कि सी बी वन कहते हैं, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होता है, उसको बस क्लियर किया गया है। R R B ने कहा था कि जितना भी फॉर्म भरा गया है उसका ट्वेंटी टाइम्स उसका हम लोग ये करेंगे, निकालेंगे रिजल्ट। लेकिन जो कल जो संज्ञान में आया है मात्र ग्यारह गुना निकला है। तो पहले वहाँ पे स्टूडेंट ठगे गए हैं। बिहार का थोड़ा सा मैं आपको एम्प्लॉयमेंट का डेटा दे दूं। अगर मैं भारत देश की बात करूं तो बिहार का जो एम्प्लॉयमेंट रेट है वो सबसे निचले स्तर पे है, हम सबसे निचले पायदान पे हैं।
सबसे नीति आयोग की रिपोर्ट में भी आया है कि बिहार सबसे पीछे है।
जी बिल्कुल सही कहा आपने। नीतीश कुमार जी ने चुनाव में कहा था कि उन्नीस लाख रोजगार देंगे, तो उसकी बात हम नहीं करते हैं। लेकिन मान लीजिए कि N T P C हो, R R B हो, अगर आपने वैकेंसी निकाला है तो क्या पाँच वर्षीय योजना है कि आप उसको पाँच साल में कंप्लीट करेंगे? एक से दो साल में, संविधान आपका दो साल में लिखा गया था, भारत का इतना बड़ा संविधान, लेकिन तीन साल बीत जाने के बाद भी मात्र केवल एक लेवल का एग्जाम पूरा हुआ है। जो बच्चा गांव से यहाँ आके पढ़ता है, भिखना पानी आपने देखा होगा, उस छोटे छोटे कमरे में खुद से खाना बना के जो पढ़ते हैं, उनको बिल्कुल हताशा है इस R R B और N T P C के अप्रोच को लेके। तो उन्होंने जब सरकार से बात करने की कोशिश की तो सरकार क्या करती है कि यहाँ पे आपको दमनकारी नीति का प्रयोग करती है। आप पे लाठी चलाएगी, आपको आंसू गैस के गोले छोड़े जाएंगे, पानी छोड़ा जाएगा। इस ठंड में मान लीजिए ये बच्चे कोई आतंकवादी तो है नहीं, हमारे प्रदेश के बच्चे हैं और किसी भी प्रदेश और देश का युवा जो होता है भविष्य होता है। तो आप उसको मारिएगा पीटिएगा तो जो ये फ्रस्ट्रेशन है ना, वो एक लेवल और ऊपर बढ़ जाता है। तो उसी का रिजल्ट था, उसी का परिणाम था कि आपने देखा है कि आरा में हुआ है, राजेंद्र नगर टर्मिनस पे हुआ है, भिखना पहाड़ी पे हुआ है। तो एक निवेदन है सरकार से अभी भी, हालांकि <clears throat> Nitish Kumar से ज़्यादा मुझे अपेक्षा नहीं रहती है, <clears throat> लेकिन माननीय उच्च न्यायालय है या N T P C के जो हायर अथॉरिटीज़ हैं या रेलवे गवर्नमेंट है, पी एम ओ है, एच एम ओ है, उनको संज्ञान लेना चाहिए, उनको इंटरवीन करना चाहिए इस चीज़ को लेके, ताकि बच्चे जो हैं वो आपस अपने घर को लौटें, पढ़ाई लिखाई करें और सड़क पर नहीं उतरे।
और जो अभी तो सरकार जो अभी ये वैकेंसी निकालेगी R R B की जो निकाली है, उसके कारण ये आंदोलन हो रहा है।
बिल्कुल रिजल्ट में अनियमितताएं हुई हैं, जिसके कारण हमने क्या कहा कि उन्होंने कहा था कि बीस गुना, दो हज़ार सोलह का आपको हम रिजल्ट बताते हैं। रेलवे के अंदर एक ये है कि जो कहते हैं वो करते हैं। दो हज़ार सोलह में उन्होंने कहा था कि दस गुना रिजल्ट निकालेंगे, उन्होंने निकाला था। तो जो बच्चे जो तैयारी करते हैं वही सोच के करते हैं। तो रेलवे ने अनाउंस किया था कि हम बीस गुना हम रिजल्ट निकालेंगे, निकाला क्या गया है ग्यारह गुना। इसके अलावा एक और पक्ष है, किसी किसी रेलवे में चार पांच लेवल पे वैकेंसी हुई है। जैसे मान लीजिए कि गैंगमैन का हुआ है, आपके रेलवे ट्रैफिक इंस्पेक्टर का हुआ है। तो ऐसा हुआ है कि कुछ लड़कों का चार पांच जगह हो गया है। बताइए, चार पांच जगह एक बच्चे का हुआ है, बाकी के बच्चे जो तीन साढ़े तीन लाख रुपए लोग जो हैं उनका नहीं हुआ है। तो एक आदमी एक ही सीट ज्वाइन करेगा ना, तो बाकी की जो चार सीटें हैं वो खाली जाएंगी। तो उस चार सीटों पे आप हो सकता है किसी को पैसा लेके आप भर्ती करा दें, कुछ और आप स्कैम करके भर्ती करा दें। तो ये बात बच्चों को मालूम है कि बॉस हमारा जो मेहनत है उसका कोई मोल नहीं है क्या, जो लोग पैसा दे के आएंगे उनकी नौकरी हो जाएगी। तो फ्रस्ट्रेशन इस बात पे भी है, निराशा इस बात पे भी है।
सर, आपका क्या कहना है इस मुद्दे पर?
देखिए, कल की जो घटना थी, खासकर छात्रों द्वारा जो प्रदर्शन किया जा रहा था, मैं समझता हूं कि जिस तरह से राज्य सरकार की पुलिस सत्ता के निर्देशन पे अपराधियों सा व्यवहार छात्रों के साथ जो किया है, बेहद दुखद है। छात्र भी इसी प्रदेश के हैं। आपने अपने चुनावी संकल्प पत्र में, मैनिफेस्टो में बिहार की सरकार ने उन्नीस लाख रोजगार देने की बात की थी। आज जब रोजगार की बात छात्र करते हैं, इसी प्रदेश के वे छात्र हैं, तो उन पे वाटर कैनन डंडे बरसाए जाते हैं, टीयरिंग गैस छोड़ा जाता है, जो बेहद दुखद है। मैं समझता हूं कि इन घटनाओं पर छात्र संगठनों से, छात्रों, उग्र छात्रों द्वारा बैठ के सहानुभूति पूर्वक बात करनी चाहिए राज्य सरकार को। ऐसा नहीं है कि छात्र बिल्कुल अनुशासन के बाहर हैं, वो भी इसी प्रदेश के हैं और प्रदेश की सरकार जब बैठ के उनके पास सहानुभूतिपूर्वक विचार करने को अगर आमंत्रित करती तो मैं समझता हूं कि ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति नहीं होती, जो बेहद दुखद है। राज्य सरकार इसमें सूझबूझ से काम नहीं ली, जिसके कारण छात्रों में काफी आक्रोश का माहौल है और जिसकी परिणति है कि सरकार छात्रों को बदनाम करने पर आमादा है, जो बेहद दुखद है और असंवैधानिक है। लोकतंत्र में लोक लोकतांत्रिक पद्धति से कोई भी अगर अपनी बात रखना चाहता है तो नागरिक को संवैधानिक अधिकार है, जिसके तहत वो लोग अपना प्रदर्शन कर रहे थे और अपनी बात कहने पे आमादा थे।
और सरकार का जो दमनात्मक रवैया कल जो देखा गया है, मैं समझता हूं कि बिल्कुल लोकतंत्र की हत्या कल की गई है। कहीं से भी लोकतांत्रिक पद्धति में अपनी आवाज बुलंद करने से आप मना नहीं कर सकते, रोक नहीं सकते। हर जनता की अपनी बात कहने की स्वतंत्रता है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता तो मौलिक अधिकार है एक नागरिक का भी। और छात्र अपनी बात कहते हैं, अगर किसी बात से वो आहत हैं तो निश्चित तौर पर सहानुभूतिपूर्वक उनकी बात सुननी चाहिए थी। और मैं कल मीडिया के माध्यम से, आप लोगों के चैनलों के माध्यम से एक जानकारी मिली है कि कई संगठनों पर, छात्रों पर, कोचिंग संस्थानों पर जो दमनात्मक कार्रवाई के तहत उन पे एफ I R दर्ज किए जा रहे हैं, उन, उनका अरेस्टिंग किया जा रहा है, वो बेहद गलत है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास कड़े शब्दों में इन कृत्यों की निंदा करती है और राज्य सरकार को चेतावनी देती है कि छात्रों को कभी भी छेड़ने की जरूरत ना करें, क्योंकि नीतीश कुमार जी इसी छात्र आंदोलन से सत्ता के शीर्ष पर आसीन हुए हैं। वो छात्र और युवा की शक्ति को बेहतर पहचानते होंगे, नहीं तो आने वाला दिन बहुत ही खराब होगा और छात्र फिर उनके काबू से बाहर होंगे।
आपको क्या लगता है सर, इसका हल आखिर सरकार कब तक निकालेगी?
देखिए, अब अगर छात्रों की बात करें तो छात्र कहते हैं कि हर चुनाव का ये जुमला होता है, ये पाँच साल में वैकेंसी निकलती है, पाँच साल में इसका सोल्यूशन निकलता है। लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है, अभी जो खबर मिली है कि रेलवे मंत्रालय ने शायद इस एग्ज़ाम को स्टे कर दिया है और एक कमेटी बनी है कि छात्रों के प्रतिनिधियों से बात की जाए और बात करने के बाद जो जेन्युइन जो हो, जो संवैधानिक तरीका जो होता है, उसके थ्रू कुछ सोल्यूशन निकाले, तो मुझे लगता है कि एक आध महीने में ये चीज़ों का हल निकल जाएगा। जी।
तो देखा आपने कि अभी हमने बात किया R R B के मुद्दे पे, देखिए उसमें आगे का हल सरकार क्या निकालती है, उसका क्या रिजल्ट सामने आता है। इसी तरह के छोटे बड़े खबरों के साथ देखते रहे N B C twenty four.